Hello students, welcome in my channel way to become expert in Sanskrit. आइए आज की इस वीडियो में हम लेसन नंबर टेन सुभाषित रत्नानी नामक पाठ जो है उसकी संस्कृत व्याख्या करते हैं। देखिए सुभाषित रत्नानी, इसमें श्लोक दिए गए हैं। इन श्लोकों की हमें हिंदी व्याख्या भी प्रिपेयर करनी है और संस्कृत व्याख्या भी प्रिपेयर करनी है, क्योंकि हमारे पाठ्यक्रम में यह दिया गया कि किसी भी श्लोक की संस्कृत व्याख्या आ सकती है जो चार नंबर की श्लोक होगी। तो हम यहाँ पर जो है सुभाषित रत्नानी नामक लेसन की का फ़र्स्ट श्लोक है। फ़र्स्ट श्लोक देखिए क्या है, पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि जलमन्नम सुभाषितम मूढ़ै पाषाण खंडेषु रत्न संज्ञा विधीयते। ध्यान से सुनना बेटा, पृथिव्याम मीन्स पृथ्वी पर, त्रीणि तीन, रत्नानि मीन्स रत्न, पृथ्वी पर तीन रत्न कहे गए हैं। कौन कौन से? जलम मीन्स जल, अन्नम मीन्स अन्न या अनाज, और सुभाषितम मीन्स श्रेष्ठ वाणी, अच्छी वाणी, सुभाषितम मीन्स सुभाषितम मीन्स अच्छी वाणी, अच्छी कही गई बातें। ठीक है, लेकिन इसके बावजूद पृथ्वी पर कितने रत्न कहे गए? तीन रत्न कहे गए हैं, जल, अन्न और श्रेष्ठ वाणी। लेकिन मूढ़ई मीन्स मूर्ख लोगों के द्वारा पाषाण खंडेशु पत्थर के टुकड़ों में ही रत्न संज्ञा विधीयते मीन्स रत्नों की संज्ञा मानी जाती है। अर्थात मूर्ख लोग रत्नों को ही, इसको पत्थर को ही रत्न मानते हैं। देखिए अब इसकी संस्कृत व्याख्या किस प्रकार से करेंगे। सबसे पहले हम संदर्भ लिखेंगे। क्या लिखेंगे? प्रस्तुत श्लोक अस्माकं संस्कृतस्य, अस्माकं संस्कृतस्य स्पंदना नामकं, स्पंदना नामकं पाठ्यपुस्तके, पाठ्यपुस्तके संकलितः, पाठ्यपुस्तके संकलितः सुभाषित रत्नानि, सुभाषित रत्नानि ये पाठ का नाम है। नामकम पाठात उद्धृतः अस्ति, उद्धृतः अस्ति। ध्यान से देखिए संदर्भ में क्या लिखेंगे। प्रस्तुत श्लोकः अस्माकं संस्कृतस्य स्पंदना नामकं पाठ्यपुस्तके संकलितः सुभाषित रत्नानि नामकं पाठात् उद्धृतः अस्ति। यानी प्रस्तुत श्लोक हमारी संस्कृत की पाठ्यपुस्तक, संस्कृत की स्पंदना नामक पाठ्यपुस्तक में संकलित सुभाषित रत्नानि नामक पाठ से उद्धृत है। ठीक है, अब इसका प्रसंग लिखेंगे।
प्रसंग में लिखते ही ये वाली लाइन छोड़ देंगे, नीचे वाली लाइन से लिखना स्टार्ट करेंगे। प्रस्तुत श्लोके प्रस्तुत श्लोके, जब यहाँ पर जो है तीन रत्नों के बारे में बताया गया है तो देखिए प्रस्तुत श्लोके कवि ही कवि रत्नानाम विषये रत्नानाम विषये वर्णयन उक्तम यत् उक्तम यत्। मीन्स प्रस्तुत श्लोक में कवि रत्नों के विषय में वर्णयन मीन्स वर्णन करते हुए उक्तम यत् मीन्स कहते हैं कि प्रस्तुत श्लोक में कवि रत्नों के विषय में वर्णन करते हुए कहते हैं कि। अब हम इसकी संस्कृत व्याख्या लिखेंगे। संस्कृत व्याख्या, ये वाली लाइन छोड़ेंगे। अब देखिए क्या क्या लिखेंगे। प्रस्तुत श्लोके प्रस्तुत श्लोके कवि ही कथयति यत्, प्रस्तुत श्लोके कवि कथयति यत्, क्या कहते हैं कवि? कवि कथयति यत् भो जनः, हे मनुष्यो, धरायाम धरायाम, धरा की सप्तमी विभक्ति एक वचन, धरायाम इस धरती पर प्रमुख रूपेण प्रमुख रूपेण मीन्स प्रमुख रूप से त्रीणि रत्नानि त्रीणि रत्नानि त्रीणि रत्नानि सन्ति। क्या कहते हैं? भोजना, हे मनुष्यो, धरायाम पृथ्वी पर प्रमुख रूपेण प्रमुख रूप से त्रीणि रत्नानि सन्ति, तीन रत्न है। तेषाम नामानि तेषाम नामानि यत्, उनके नाम है कौन कौन सी? जलम, अन्नम, सुभाषितम च सुभाषितम च। उनके नाम क्या क्या है? जलम मीन्स जल, अन्नम अन्न और सुभाषितम मीन्स श्रेष्ठ वाणी। कवि एतेषाम, कवि मीन्स कवि, एतेषाम एव रत्नम मन्यते, कवि इनको ही रत्न मानते हैं। ठीक है, परम परंतु क्वचित कुछ जो है, परंतु जो है देखो कवि तो इन्हीं को रत्न मानते हैं, परम परंतु क्वचित मूर्खा जना, परम क्वचित मूर्खा जना, क्वचित मूर्खा जना प्रस्तर खंडानाम एव, क्या कहते हैं, परम परंतु क्वचित जना कुछ लोग जो है क्या करते हैं, प्रस्तर खंडानाम, प्रस्तर खंडानाम इस पत्थर के टुकड़ों को एव मिस ही रत्नम मन्यते या रत्नम मन्यते। परम परंतु क्वचित मूर्खा जनाः कुछ मूर्ख लोग बहुवचन में यहाँ पर प्रस्तर खंडा नाम एव रत्नम मन्यते मीन्स पत्थर के टुकड़ों को ही रत्न मानते हैं। कुछ मूर्ख लोग पत्थर के टुकड़ों को ही रत्न मानते हैं। ते न जानन्ति यत्, आगे लिखेंगे ते न जानन्ति यत्, ते मीन्स वे सब न जानन्ति नहीं जानते, यत् कि जलम एव जीवनम, जलम एव जीवनम भवति, जलम एव जीवनम भवति भी जल ही जीवन होता है। और क्या कहते हैं, अन्नम एव, अन्नम एव, अन्नम एव मीन्स अनाज ही क्या देता है, ऊर्जाम ददाति, ऊर्जाम ददाति और अन्न ही ऊर्जा को देता है। अपीच और भी मधुरवाण्या, मधुर वाण्या मनः प्रसन्नः भवति, मनः प्रसन्नः भवति मीन्स मधुर वाणी से मन प्रसन्न हो जाता है। एतास एतेषाम एतेषां रत्नानां त्यक्त्वा, एतेषां रत्नानां त्यक्त्वा इन रत्नों को त्याग करके चेत कोपि, चेत यदि कोपि मीन्स कोई अपर क्षेत्रे, अपर क्षेत्रे मीन्स दूसरे क्षेत्र में, अपर क्षेत्र मीन्स दूसरे क्षेत्र में प्रयासम करोति, प्रयासम करोति, प्रयास करता है, स मूर्ख एव भवति। स मूर्ख एव भवति, वह मूर्ख ही होता है। अपि च और भी जो क्या क्या लिख सकते हैं इसमें देखिए, अस्मिन् नश्वर संसारे नश्वर संसारे किंचिदपि किंचिदपि स्थिर न भवति न भवति। इस नश्वर संसार में कुछ भी स्थिर नहीं रहता है। अनेन कारणेन अनेन कारणेन, इस कारण से जनानाम जनानाम इस लोगों को स्वजीवने स्वजीवने मीन्स अपने जीवन में एतेषां रत्नानां प्राप्त्वा सुखी भवेत् सुखी भवेत्। देखिए, नश्वर संसारे, नश्वर संसार में किंचित अभी कुछ भी स्थिर न भवति, स्थिर नहीं होता है। अनेन कारणेन, इस कारण से जनानाम इस लोगों को स्वजीवने अपने जीवन में एतेषां रत्नानां प्राप्त्वा इन रत्नों को प्राप्त करके सुखी भवेत, सुखी रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि जल, अन्न और सुभाषित मिस श्रेष्ठ वाणी यही जीवन के सबसे श्रेष्ठ रत्न कहे गए हैं। बाकी पास पाषाण खंडे से मीन्स पत्थर के टुकड़े, कहने का मतलब जो धन दौलत पाने में मनुष्य पूरे जीवन भर प्रयास करता रहता है और अंततोगत्वा उसके पास कुछ भी नहीं होता है। जब मनुष्य की मृत्यु होती है तो वह सब कुछ यहीं पर छोड़ करके चला जाता है, क्योंकि उन पाषाण खंडों को, पत्थर के टुकड़ों को कमाने के लिए व्यक्ति जीवन भर उनके पीछे पीछे भागता दौड़ता रहता है और पूरे जीवन भर शांति की प्राप्ति नहीं कर पाता है। लेकिन अन्न, जल और श्रेष्ठ वाणी, सुभाषित वचनानी में श्रेष्ठ वाणी, मधुर वाणी, ये तीन ऐसे रत्न हैं जिनकी प्राप्ति करके मनुष्य को और किसी प्रकार के अन्न की या किसी प्रकार के रत्न की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, इस प्रकार से ये हो गई इसकी संस्कृत व्याख्या। संस्कृत व्याख्या के बाद हम लिखेंगे इसकी व्याकरणात्मक टिप्पणी। क्या लिखेंगे? व्याकरणात्मक टिप्पणी। क्या लिखेंगे इसकी? व्याकरणात्मक टिप्पणी। व्याकरणात्मक टिप्पणी। ठीक है, देखिए व्याकरणात्मक टिप्पणी में क्या लिखेंगे हम? पृथिव्याम, यहाँ पर सप्तमी विभक्ति एक वचन है, सप्तमी विभक्ति एक वचन, एक वचनम।
ठीक है? अच्छा सप्तमी विभक्ति एक वचन हो गया। वह उसके बाद जो है जलम प्लस अन्नम, जलम अन्नम। ठीक है, यहाँ पर इसको अलग अलग करेंगे तो क्या हो जाएगा? जलम प्लस अन्नम। ठीक है अच्छा नेक्स्ट देखिए मूढ़ई, मूढ़ई यहाँ पर तृतीय विभक्ति बहुवचन है। तृतीय विभक्ति एक ही तृतीय विभक्ति ही, यहाँ ये दो नहीं आएंगे, विभक्ति ही बहुवचनम, तृतीय विभक्ति बहुवचनम। ठीक है, खंडेशु सप्तमी विभक्ति बहुवचन, खंडेशु में सप्तमी विभक्ति बहुवचन, सप्तमी विभक्ति बहुवचन। ठीक है, रत्न संज्ञा विधीयते, रत्न संज्ञा रत्नों की संज्ञा मानी जाती है। क्लियर, ये हो गई इसकी संस्कृत व्याख्या। यहाँ से देखिए स्टार्ट हुई और ये चार नंबर की व्याख्या आपकी बिल्कुल कंप्लीट हो गई। इसमें से आपको चार में से चार नंबर जो है एग्जामिनर देंगे। देखिए संदर्भ क्या है, प्रस्तुत श्लोकः अस्माकं संस्कृतस्य स्पंदना नामकं पाठ्यपुस्तके संकलितः सुभाषित रत्नानि नामकं पाठात् उद्धृतः अस्ति। इसमें ध्यान रखने योग्य बात यह है कि आपको वो जैसे जो बुक का नाम है और जो राइटर का नाम है, क्योंकि यहाँ राइटर का नाम नहीं है क्योंकि अलग अलग श्लोक अलग अलग जगह से लिए गए हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पर पर्टिकुलर राइटर का नाम हम नहीं लिख सकते हैं। इसलिए बुक का नाम जो स्पंदना है ये ध्यान से देख करके लिखिए, इसमें मात्रा मिस्टेक या कहीं पर भी मिस्टेक ना करें। अंडरलाइन करेंगे, इन्वर्टेड कोमा में क्लोज करेंगे। सुभाषित रत्नानी, वैसे ही सुभाषित में भी मात्रा मिस्टेक नहीं करेंगे, इन्वर्टेड कोमा में क्लोज करेंगे और अंडरलाइन भी लगाएंगे। ठीक है, नामकम पाठात् उद्धृत अस्ति। उसके बाद सेकंड स्टेप होगा हमारा प्रसंग का। प्रस्तुत श्लोके कवि रत्नानां विषये वर्णयन उक्तम यत्, प्रस्तुत श्लोक में कवि रत्नों के विषय में वर्णन करते हुए कहते हैं कि संस्कृत व्याख्या, प्रस्तुत श्लोके कवि कथयति यत्, प्रस्तुत श्लोक में कवि कहते हैं कि भोजनः, हे मनुष्यो, धरायाम पृथ्वी पर प्रमुख रूपेण प्रमुख रूप से त्रीणि रत्नानि सन्ति, तीन रत्न है। तेषां नामानि यत्, उनके उनके नाम है कि जलम अन्नम सुभाषितम च, जल अन्न और श्रेष्ठ वाणी। कवि मिस कवि एतेषाम एव रत्नम मन्यते, मिस इनको ही रत्न मानते हैं। परम परंतु क्वचित मूर्खा जना, कुछ मूर्ख लोग प्रस्तर खंडानाम पत्थर के टुकड़ों को एव ही रत्नम मन्यते, रत्न मानते हैं।
ते न जानन्ति यत्, वे नहीं जानते हैं कि जलम एव जीवनम भवति, जल ही जल जीवन होता है। अन्नम एव ऊर्जा ददाति, अनाज ही ऊर्जा देता है। अपि च और भी मधुरवाण्या, मधुरवाणी मनः प्रसन्न भवति, मीन्स मधुर वाणी से मन प्रसन्न होता है। एतेषां रत्नानां त्यक्त्वा, इन रत्नों को त्याग करके चेत यदि कोपि कोई अपर क्षेत्रे दूसरे क्षेत्र में प्रयासम करोति, कोशिश करता है, स मूर्ख एव भवति, वह मूर्ख ही होता है। नश्वर संसारे, इस नश्वर नश्वर संसार में ना विनाशशील संसार में कोपि या और किंचित अपि, कोपि मीन्स कोई भी, किंचित अपि मीन्स कुछ भी, स्थिर न भवति, स्थिर नहीं होता है। अनेन कारणेन, इस कारण से जनानाम मीन्स लोगों को स्वजीवने अपने जीवन में एतेषां रत्नानां प्राप्त्वा इन रत्नों को प्राप्त करके सुखी भवेत, सुखी रहना चाहिए। नेक्स्ट व्याकरणात्मक टिप्पणी, पृथिव्याम सप्तमी भक्ति एक वचनम, जलम अन्नम जलम प्लस अन्नम, मूढ़ई तृतीय विभक्ति बहुवचनम और खंडेशु में सप्तमी विभक्ति बहुवचन। इस प्रकार से यह हमारी संस्कृत व्याख्या कंप्लीट होती है।